डांडिडी पंजाब निशनल बैंक के समीब कुछ असामाजिक तत्वों ने एक परिवार के साथ घर में घुसकर जमकर मारपीट की वह घर में तोड़ फोड भी किया इस बाबत भुक्तभोगी गुलसन खातून ने मुफसिल थाना पुलिस को आवेदन देकर न्याय की गुहार लगाई है पुलिस को दिये गए आवेदन में गुलसन खातून ने कहा कि लगभग 20-25 लोग अचानक मेरे घर में घुस गए और घर के सदस्यों के साथ मारपीट वह तोड़ फोड़ करने लगे इतना ही नहीं बलकि घर में मौजूद युवतियों के साथ छेड़कानी भी करने लगे जब घर के अन्य सदस्यों ने इसका विरोध किया तो उन लोगों ने उनके साथ भी मारपीट करना शुरू कर दिया बताया कि इस घटना में उनके अलावे मोहमद नौसेवान और सोयब को गंभीर चोटाई है बताया गया कि डानी डी में उनके घर के आगे कोई एक्सिडेंट हुआ था एक्सिडेंट होने के बाद कुछ लोग वहां से भाग गए थे जिन लोगों ने उनके साथ मारपीट की है वे सभी घर में घुसकर या आरोप लगा रहे थे कि एक्सिडेंट होने के बाद कुछ लोग उनके घर में छिपे हुए है उन्हीं को खोशते हुए सभी उनके घर पहुंचे और अचानक मारपीट वा तोड़ फोड़ करना सुरू कर दिया इधर इस घटना के बाद आसपास के लोगों में काफी आकरोस है इधर मामले की सूचना मिलने के बाद मुफसिल थाना पोलिस भी मौके पर पहुंची और जाच परताल में जोट गई है कि तुमारे वाज़ार जब कि मेरा पापा पानी पी के बाहर निकाल रहा तो हम लोगो मारने लाएं तो हम लोगो फोड़ा है तो हम लोगो भी मारने लाएं क्या करते है पुरा पेट बारा हम लोगो के से खांगे कि अधाता चैलाने घूर दिक्कत होते हैं कहां आपका प्ताजी चाही है तो का अच्पर माबन अभालव मधी दूनो बेटा और उसको बाप मेठा नाम के बाटा नाम साननी एरा अ बिक्की, सोनु, रुपेस, अठागूरू, संजय, रंजी, बचाने के अभाय को भी मारा है बचाने के अभाय को भी मारा है